ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रोव सादर जैसी क्रश्न हमारी यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मित्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 21 दिसंबर 2023 गुरुबार का दिन है मार्गशी श्रमाह के शुकलपक्ष की नौमी तिथी है रेवती नामक नक्षत्र होगा तथा मीन राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे इसी रात्री 11 बच करके 69 मिनिट पर पंचक समाप्त होंगे और दिशासूल जो कि दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो जीराखा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी दो पहर एक बच की तीस मेंट से लेके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवा मांगलिक का रिप्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्ने आप अपने खृतर के पंचांग अथवा केलेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की धनु राशी में वहीं टंद्रमा मीन राशी में मंगल ग्रह वर्ष्चिक राशी में बुद्गा धनु राशी में देव ग्रुब रहस्पती जो की मेस राशी में शुक्र ग्रह तुला राशी मे शनिदेव कुंब राशी में राहुग्रा मीन राशी में तथा केतू ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश, मिथुल, सिंग, तुला, धनु, कुंब और मीन ये सात राशियां सबस्दिक भागिशली रेने वाली है श्ब्मुर्त की अगर हम बात करें तो गुरुबार का दिन है और गुरुबार के दिन सबसे पहला जो शुब मुर्त रहेगा वो सुबह छे बजे से लेके साड़े साथ बजे तक शुब का चोग्रिया तथा उसके बाद सुबह साड़े दस से दो पार बारा बजे तक चर का चोग्रिया तथा दो पार बारा बजे से लेके तीन बजे तक लाव एवम अमरत का चोग्रिया रहेगा और शाम को साड़े चार से ले करके छे बजे तक शुब का चोग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करते हैं मांगलिक कारी करते हैं नया काम करते हैं तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का से यूग बन सकता है अब हम आपको मेश से लेकर की मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंतर देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर्ण सद्वयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होगे भविश्य संबंदी महत्वपूर्ण योजना बनेगी धनलाब होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर म जाकर के यदि आप चावल का डान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजान बढ़े विध्यारतियों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभा अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्था मे आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भूजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफल्दाई साबित होगा आपका भागिशाली अन्क नों होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ म जामने परास्त हो जाएंगे कोई महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच हो कारे में विचार विमर्ष करेंगे धार्मी कारियों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतित होगा और तिक इसी ती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मस चेरी के मामलों में आपको फाइडा होगा और मनसिक तनाओं से आपको मुक्ति मिलेगी रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी लोग आपकी प्रसंसा करेंगे आपको मैं तथा सम्मान भी प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज को प्राप्त दारों की आबा जाही बनी रहेगी और उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड़ और तिल का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अक्ष के प्रती आप एकाग्र जित रहेंगे सफलता आपको वश्य ही प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशय में आप विचार बेमर्श कर सकते हैं उपाय के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल गंगा जल या कोई भी तीर् और मैंसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्थाई संपत्ति भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक अधिक बढ़ने वाला है उपाई के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका रिंच शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्व राशी की इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनोबल वा आत्म इश्वास पेदा करेंगे सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे आपको नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोम्यतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी पारिवारिक माहुल सकारात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आप आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हम तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको रापके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद